किस नंबर दस। उसका सर दर्द से फटा जा रहा था। रो रो कर आंखें सूज गई थीं, टांगें दुख रही थीं, दिल लरस रहा था। फ़िक्र और अंदेशों ने असर नो घेरा था। सदमा था, दुख था, अजियत थी। वो जैसे एक बार फिर धोखे में आई थी। जो इंसान उसकी ज़िंदगी को जहन्नम बना सकता था, उसे अजीतों के दोराहे पर ला सकता था, उसे पार्किंग एरिया में छोड़ कर जा सकता था, उस पर अपनी शराइत, अपनी मर्ज़ी, अपने इरादे सज़ा की तरह मुसल्लत कर सकता था। वो उस इंसान पर कैसे भरोसा कर सकती थी? कैसे? ये गलती, ये भूल उससे क्यों कर हो गई थी? उसका ख्याल था वो अपने बच्चे की वजह से अब उसका लिहाज करेगा। ये ख्याल महज एक ख्याल ही था, खुश फहमी का एक तलस्सम। यहाँ मिसेस शराजी नहीं थी, यहाँ फ़ारिस वाजदान एक बार फिर अपनी असली शक्ल में आ गया था। उसे लंदन आना ही नहीं चाहिए था। सिसकते हुए खुद को कोसा, बिल्कुल नहीं आना चाहिए था। वो भटकती हुई कभी इस समत जा रही थी और कभी उस। रो रो कर अपना हशर बिगाड़ लिया था। पार्क लेन का वो रास्ता ज़िंदगी की तरह हो गया था। कोई मंजिल नहीं थी, बस एक खला रह गया था। वही लोग, वही आंखें, वही वहशत, तन्हाई, खौफ। इतने शोर और इतनी सारी आवाज़ों में यकायक एक मानूस सी आवाज़ उसकी समात से टकराई। उसे लगा उसके कान बज रहे हैं। खौफ के आलम में रुक कर पीछे देखा, उसे अपना नाम एक बार फिर सुनाई दिया। उससे बेख्तियार घूम कर चारों तरफ देखा। आंसू बह रहे थे तो हर मंजर धुंधला हो रहा था और तब उसकी नज़र फ़ारिस वाजदान पर पड़ी। वो लोगों को चीरता हुआ उसकी तरफ आ रहा था। उसने बेहासा फ़ारिस की तरफ कदम बढ़ाए। लम्हे भर के लड़खड़ाई। एक दो लोगों से कंधा मिस हुआ, धक्का भी लगा। वो इतने दुख, इतने सदमे और गुस्से में थी कि उसे फ़ारिस की आंखों में अपने लिए फ़िक्र, परेशानी और खौफ नज़र ही न आया। वो उसके करीब पहुंचा तो बगैर कुछ सोचे, बगैर कुछ समझे उसके सीने पे मुक्के मारना शुरू कर दिए। आसपास के लोग रुक कर, मुड़ कर उन्हें देखने लगे थे। मैंने कहा था, मैंने कहा था मेरे साथ कोई ड्रामा मत करना। वो रोते हुए उस पर चिल्लाई। मैंने मना किया था, मेरे साथ इस तरह मत करना। वो इतनी मुश्ताल थी, इस कदर दुख और गुस्से में थी कि खुद पर एख्तियार खो बैठी थी। दो घंटों से वो इस शदीद सर्दी में भटक रही थी। दो घंटे एक सज़ा के नाम हो गए थे। ज़ख्म फिर उधड़ गए, सारे गम ताज़ा हो गए, सारी अज़ीयतें जाग उठीं। बचपन से लेकर अब तक दिमाग में वहशत फैल गई। रोते, कुरलाते, गुस्सा दिखाते वो जितना लड़ सकती थी वो लड़ी, जितना मार सकती थी उसने मारा। वो उसे संभालना चाह रहा था मगर वो उसके काबू में नहीं आ रही थी। वो उसे नहीं देख रही थी, उसकी नहीं सुन रही थी। कुछ बेदर्दी और गुस्से से उसके हाथ झटक कर वो पीछे हटना चाह रही थी मगर फ़ारिस ने ऐसा करने नहीं दिया था। वो सड़क के बीचों बीच उसके मजबूत बाजुओं के हसार में मुकीद हो गई थी।
अब वो उसे नहीं मार सकती थी, अब वो सिर्फ रो सकती थी और वो रो रही थी। वो अपने नाना को पुकारते हुए बच्चों की तरह रो रही थी। I am sorry, I am so sorry, अपने आप में छुपाए भारी दिल से कहा। वो आवाज़ सिर्फ लबों की जंबिश थी, जन्नत कमाल तक नहीं पहुंची थी। उसका वजूद फारिस के बाजुओं में बेजान हो गया था। वो कितनी देर होश व हर्द से बेगाना रही उसे याद ना था। अलबत्ता जब होश आया तब वो बेडरूम में थी। डॉक्टर भी मौजूद था। उसका मुआयना करने के बाद डॉक्टर ने उसे टेंशन और स्ट्रेस से बचने की ख़ास हदायत की थी। फारिस डॉक्टर से बात कर रहा था तो सुर्ख और मुतवरम आंखों से उसे ही देख रही थी। वो गर्म कपड़ों के बगैर तो बिल्कुल नहीं निकलता था, दस्ताने, मफलर और लॉन्ग कोट के बगैर तो बिल्कुल भी नहीं। मगर जो उस वक्त उसके पास मौजूद था वो स्याह ट्राउज़र पर ब्राउन ऊनी स्वेटर में मलबूस नज़र आ रहा था। यानी वो जिन कपड़ों में बैठा था उनमें ही उठकर उसे लेने आ गया था। उसके होंठों की दाईं तरफ गाल पर हल्की सी लकीर का निशान था। ये कारनामा उसका था। उससे नज़रें हटा लीं। करवट बदलकर आंखों पर बाजू रख लिया। आंखें मुकम्मल सुर्ख थीं, चेहरा सता हुआ था। ज़ुकाम की भी शिकायत हो रही थी, बुखार भी हो रहा था। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ समात से टकराई। कदमों की चाप बेड के पास आकर थम गई। क्या हम बात कर सकते हैं? फारिस की आवाज़ परेशानी का पता दे रही थी। खामोशी। इतने सारे इल्ज़ामात की लिस्ट अपने कंधों पर उठाए वो उसके पास बैठ गया। मैंने इसीलिए तुम्हें मना किया था। हाँ, और जब मैं नहीं रुकी तो सोचा इसे सज़ा देनी चाहिए ताकि आइंदा ये ऐसी हरकत ना करे। रोते हुए कहा। वो किस कदर बदगुमान हो चुकी थी उससे। फारिस उसे अफसोस से देख कर रह गया। तुमने अपना हैंडबैग मेड को क्यों दिया? वो संजीदगी से पूछ रहा था। अगर तुम ऐसा ना करती तो इधर उधर हो जाने पर कम अज़ कम मुझे कॉल तो कर सकती थी। अगर कॉल ना भी करती तब भी लोकेशन मोबाइल में मौजूद थी। ड्राइवर का नंबर तक मैंने सेव कर दिया था। हिज्जत और दलील से बात करके वो उसकी गलतफहमी दूर करना चाहता था। तो तुम अब मुझे ये बताना चाहते हो कि मेरे साथ जो कुछ हुआ इसमें तुम्हारी कोई प्लानिंग नहीं थी? उठकर बैठते हुए वो आंसुओं से लबरेज आंखें उस पर जमाए लड़ पड़ी। मैं भला क्यों चाहूँगा तुम्हारे साथ ऐसा हो? उसे बहुत अंदर तक दुख सा हुआ। ये सवाल तुम मुझसे पूछ रहे हो? जन्नत के लहजे में गम भरा गुस्सा दर आया। आवाज़ रूंधी हुई थी। भूल गए जब तुम मुझे पार्किंग में छोड़ गए थे? वो नहीं भूला था, भूल ही नहीं सकता था। मगर जब वो याद दिलाती थी तब ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। जब वो जिक्र करती थी तब ज़्यादा पछतावा होता था। मुझे पता था तुम ऐसी कोई हरकत ज़रूर करोगे और तुमने की। मुझे तुम पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। वो रोए जा रही थी। गहरी सांस लेते हुए उसने बेहासा अपने बालों में हाथ फेरा था।
उसके दाहिने हाथ की पुश्त पर हल्की सी खराश वाज़ेह थी। ठीक है, मैं मानता हूँ, शुरू में तुम्हारे हवाले से मैं बहुत ज़्यादा लापरवाह रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है कि तुम जब भी घर से निकली हो कभी भी अकेली नहीं थी। मेरा एक गार्ड हमेशा तुम्हारे साथ रहा है, चाहे तुम मॉल में थी या पार्क में, किसी दावत पर या आयमा के साथ किसी गैदरिंग में। मेरे पास तुम्हारे हर एक लम्हे की रिपोर्ट होती थी। मैं नहीं चाहता था कोई तुम्हें मेरी वजह से नुकसान पहुंचाए। हाँ, लाहौर में मुझसे गलती हुई। शायद उस वक्त मैं बहुत गुस्से में था। मैंने तुम्हारी सेफ्टी का ख्याल नहीं किया। मुझे लगा तुम अपने रिश्तेदारों में हो सो कोई मसला नहीं होगा, या शायद मैं इतना अपसेट था तुम्हारे रवैये से कि मैंने इस बात को अहमियत नहीं दी। बहरहाल ये मेरी गलती है। उसकी पूरी बात जन्नत कमाल ने बहुत तहम्मुल से, कुछ दुख और बेयकीनी से सुनी थी। बस एक लम्हे के लिए मुंजमद एहसासात पिघले कि वो अपनी गलती तस्लीम कर रहा है, मगर उसके बाद यानी मुझे नुकसान पहुंचाने का हक सिर्फ तुम्हारे पास है और कोई मुझे कुछ ना कहे। भराई हुई आवाज़, आंसू मुतवातर गिर रहे थे। फारिस से कुछ कहने के लिए मुंह खोला, सदमे से, और फिर बंद कर लिया। वो जन्नत कमाल से नहीं जीत सकता था इस हालत में, इस मामले में, इस सिचुएशन में तो बिल्कुल भी नहीं। मैंने ये तो नहीं कहा। मैं तो यही समझी हूँ। वो सिसक पड़ी। उसने हार मानने वाले अंदाज में अपने हाथ उठाए, ट्रे उसके करीब रखी और उठकर बाहर चला आया। बंद दरवाजे के उस पार वो भारी दिल के साथ कितनी ही देर तक अपनी जगह खड़ा रहा था। जन्नत की सिसकियाँ थम चुकी थीं, उसका रोना बंद हो चुका था। अब सिर्फ खामोशी थी जो उसके आसपास हर तरफ ठहर गई थी। वो दरवाज़ा धकेल कर अंदर आ गया। जन्नत सो चुकी थी। रो रो कर आंखें सूजी हुई थीं, नाक सुर्ख, कहीं कहीं आंसू खनूस पलकों पर ठहरे हुए थे। सूप उससे नहीं लिया था, कपड़े भी नहीं बदले थे। एक तासुब भरी नज़र उस पर डालते हुए उसने बेहद एहतियात से उसके सर के नीचे तकिया रखा, लिहाफ दुरुस्त किया और ट्रे उठाए किचन में वापस आ गया। फिर उसने मिसेस शिराज़ी को कॉल की। वो छोटी छोटी बातों पर अच्छा खासा सीन क्रिएट कर देती है, रोने लग जाती है। पूरा हवाला देने के बाद कुछ फिक्रमंदी से उन्हें बता रहा था। बस उसके चील की तरह झपटने वाली बात गोल कर गया था। मूड स्विंग्स होंगे, प्रेगनेंसी में ऐसा होता रहता है, तुम अपना रवैया ठीक रखो। मेरा रवैया ठीक है मम्मी, उसका ठीक नहीं हो रहा। वो कुछ परेशान लग रहा था। कुछ भी गलत हो जाए उसे लगता है मैंने जानबूझकर किया है। तुम उसकी जगह होते तो तुम भी यही करते। मैं शिकवा तो नहीं कर रहा। वो सर झुका गया। मुझे बस दुख होता है जब वो मेरी नीयत पर इस तरह शक करती है।
तुम भी करते थे बेटा। बात तल्ख थी मगर सच थी। उसे तस्लीम करते हुए इस बात में सर को जंबिश थी। हाँ, वो भी तो करता था। उसकी मोहब्बत, इनायत, फ़िक्रमंदी सब उसे ड्रामा और ढोंग लगता था और वो कितने धड़ल्ले से उसके मुंह पर कह देता था, उसकी बेइज्जती कर देता था। वो उसकी दौलत, उसकी वजाहत, उसके स्टेटस के लिए अपनी इज्जत नफ्स की भेंट चढ़ा रही है। मतलब और फ़ायदे के लिए उसके आगे पीछे फिर रही है। उसे अपने लफ्ज़ याद आ रहे थे, अपना रवैया, लहजा, नफ़रत, बेरुखी। वो खुद को खुद ही माफ़ नहीं कर पा रहा था तो वह कैसे कर सकती थी। वो मुझ पर कभी ट्रस्ट नहीं करेगी। आवाज़ सिल्की थी, दिल मायूस हो रहा था। ऐसे सोचते रहे तो कभी नहीं करेगी। उसने सर उठाकर अपनी माँ को देखा। अगर तुमने अपने इरादे और फैसले बदले हैं तो वो भी ज़रूर बदलेगी। उनकी ये बात सुनकर वो बिल्कुल खामोश हो गया। अगर मज़ीद गड़बड़ हो गई तो? खदशे का एहसास कर दिया। फिर समझ लेना, नसीब का लिखा कोई नहीं टाल सकता। मम्मी। उसे सटपटा कर उन्हें देखा। वो धीरे से हंसती। अपने रिश्तों की फ़िक्र करता हुआ, अपनी ज़िंदगी को समझता हुआ, अपना आप किसी और में तलाशता हुआ उन्हें फ़िक्रमंद सा अच्छा लग रहा था। वो इस तब्दीली पर जितना शुक्र अदा करती कम था। परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा, उन्होंने तसल्ली दी। मिसेस शराजी से बात करके बाहर आया तो शॉपिंग बैग से झांकता डायनासोर उसे अंदर तक सुलगा गया। इस एक चीज़ की वजह से इतने फड्डे हो गए थे। उसकी ज़ौजा मोहतरमा पूरे दो घंटे परेशानी में गुजार आई थी और कसूर फिर भी इसका था। मुजरिम फिर भी वही था। अपने बालों में उंगलियां चलाता वो लॉन्च के सोफे पर जा लेटा। उसकी हर काम से दिलचस्पी तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी। अब वो गहरी नींद सोना चाहता था, मगर जानता था नींद उसे नहीं आएगी। इस हालत में, इस कैफियत में, इस परेशानी में तो बिल्कुल भी नहीं। और अंदर उसे मुकम्मल बेआराम करके जन्नत का माल नींद की गहरी वादियों में उतरी हुई थी। सरसब्ज़ मैदान के वस्त में बाजू फैलाकर भागते हुए उसने ऊपर, बहुत ऊपर आसमान की तरफ देखा था। रिमझिम बारिश बरस रही थी। उंगली जितने नन्हे से कप को होंठों से लगाकर चाय पीने की अदाकारी करते नाना ऐन उसके सामने बैठे थे। हवाएं यकायक तेज़ हो गई थीं। हर सू धुंध फैलने लगी थी। खिड़कियां तारीक हो रही थीं। रोशनियां एक एक करके गुल होने लगी थीं। वो नाना के घर थी और पलक झपकते ही अपने घर पहुंच गई थी। और फिर वही मंजर, शदीद गर्मियों की दोपहर, सुर्ख ईंटों का फ़र्श, सीढ़ियों पर उसके सामने खड़ा हुसनैन, टूटी बिखरती एक गुड़िया, वही मंजर, वही तकलीफ़, वही दर्द और फिर वही गुड़िया को बचाने की जुस्तजू। मगर अब के मंजर बदला था। अब की बार सीढ़ियों से फिसलता वजूद हसनैन का नहीं उसका था। वो चीखी थी और फिर चीखती चली गई थी। जन्नत।
बाजू से पकड़ कर किसी ने झंझोड़ कर उसे जगाया था। एक झटके से उसकी आँख खुल गई थी। आंखें आंसुओं से मुकम्मल भरी हुई, सांस चढ़ा हुआ, रंगत उड़ी हुई। उससे बामुश्किल सांस लेते हुए खुद पर झुके चेहरे को देखा। वो फारिस था, वो खुद से बेदार नहीं हुई थी, उसे जगाया गया था। उसके सहारा देने पर वो लरसते वजूद के साथ उठकर बैठ गई थी। तनफ़ुस भारी था, पेशानी अर्क-आलूदा हो रही थी। वो वहशत ज़दा सी बुखलाई हुई बैठी थी। बेड से उतर कर वो उसके लिए पानी का गिलास ले आया। उसने गिलास थामना चाहा तो हाथ बेतरह कपकपा रहे थे। फारिस ने गिलास अपने हाथों में रहने दिया। उसने यूं पानी पिया जैसे सदियों की प्यासी हो। हालत संभली न आंसू थमे, वजूद सिसकियों की सत में रहा। असर ख्वाब का था, वो अपनी हकीकत से भी आसुर्दा हो रही थी। मुझे अकेला छोड़ दो अब, अपनी हथेलियां मसलते हुए कहा। आवाज़ रूंधी हुई थी। अब तक उसने बहुत मजबूती दिखाई थी। अपने खौफ को हमेशा छुपा कर रखा था, कभी आपे से बाहर नहीं हुई थी। मगर अब जो पार्क लेन में हुआ था और उस वक्त भी जो उसकी हालत हो रही थी, उसके बाद वो फारिस वाजदान को अपने आसपास नहीं देखना चाहती थी। मगर वो खड़ा रहा उसके पास, उसके बिल्कुल सामने। वो हमेशा उसकी नींद में खलल डालने के बाद बहुत खामोशी से कमरा छोड़कर स्टडी रूम में छुप जाती थी। अब ऐसा करने की सकत रही थी, ना ताकत मौजूद थी। सुना नहीं मैंने तुमसे क्या कहा है? सर उठाकर सख्त लहजे में कहा। आवाज़ बेहद कमज़ोर थी, मगर वो अपनी जगह से एक इंच नहीं हिला था। अपने गिर्द बाजू बांधे वो दाएं तरफ को झुककर अपना चेहरा छुपा गई। वो उसके बराबर बेड पर बैठ गया। मेरी तरफ देखो। मगर उसने नहीं देखा। जन्नत। उसका लहजा नर्म था। जन्नत ने रुख बदला न सर उठाया और दूसरे ही पल उससे बहुत नरमी से बाजू फैलाकर उसे अपने हिसार में ले लिया था। वो उसकी इस हरकत पर लम्हे भर के लिए थमी थी, फिर सकते में आ गई थी। बायक वक्त कई लम्हे उसकी आंखों में ठहर गए, कई मंजर एहसासात का लबादा ओढ़े हकीकत का रूप धार गए। फारिस ने बहुत नरमी से जन्नत कमाल की पेशानी अपने कंधे से मिस की और उसकी हिचकियाँ बन गईं। वो एहसास, वो लम्स, वो गिरफ्त वैसी ही थी जैसे उसकी नाना की हुआ करती थी। मोहब्बत और सुकून का एहसास दिलाती हुई, तसल्ली तफ्शी करवाती हुई। ख्वाब ही तो था, वो बोला। वो सिर्फ ख्वाब नहीं था। वो सिसक पड़ी। अपने तमाम इख्तलाफ, अपना गुस्सा, अपनी नाराज़गी एक तरफ रखे वो उसका हाथ थाम चुकी थी, बहुत मजबूती से, सख्ती से, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो नाना का हाथ पकड़ा करती थी। फारिस के दिल को कुछ हुआ। अपने किसी ख्वाब के असर से निकलना उसके लिए कितना मुश्किल रहा होगा, उसका अंदाज़ा जैसे आज हो रहा था।
उसे वो वक्त याद आया जब उसने जन्नत को कमरे से निकाल दिया था। वो दरवाज़ा बजाते हुए उसकी मिन्नत करती रही थी, वो उसे अंदर आने दे। उस रात उसने दरवाज़ा नहीं खोला था। उस रात उसकी हालत ज़्यादा ख़राब थी, वो ज़्यादा खौफजदा थी, ज़्यादा परेशान थी। उसकी समझ में नहीं आया वो अब उसका खौफ कैसे कम करे। लफ्ज़ कम पड़ गए थे, ज़हन खाली हो गया था। कहीं बाहर चलें? उसने कहा। इस वक्त? हाँ। उसे जन्नत के हाथ पर नरमी से गिरफ्त बढ़ाई। उसने नफ़ी में सर हिलाया। वो चाहती थी वक्त रुक जाए, सब ठहर जाए, बस ये एहसास बाकी रहे, ये कैफियत ठहरी रहे। वॉक करते हैं या कोई मूवी देख लेते हैं। नाना भी उसे बहलाने को ऐसा ही कहा करते थे, ऐसे ही उसका हाथ थपथपाया करते थे, उसे कंधे से लगाया करते थे। वो उनके मजबूत कंधे से पेशानी टिकाती थी तो दुनिया का हर गम और हर तकलीफ़ उनके हसार में आते ही ख़त्म हो जाती थी। अब भी यही हुआ था। फ़ारिस वाजदान में नाना आ गए थे। फ़ारिस वाजदान में मोहब्बत आ गई थी। तुरखम आ गया था। कैफियत समझ से बाहर हो गई, उसकी सिसकियाँ बढ़ती गईं। मैं खाना लगाता हूँ, तुम कुछ खाए बगैर ही सो गई थी। कहीं मत जाओ प्लीज़। वो रुक गया। उसकी धीमी सिसकियाँ उसकी अजियत बढ़ाने लगी। वो सिर्फ एक ख्वाब था, ख़त्म हो गया। नरमी से एक बार फिर समझाया। फ़ारिस वाजदान क्या जाने उस पर वो सातें इसी अंदाज में गुजरती थीं और बार बार गुजरती थीं। ख्वाब तो एक बहाना था, हकीकत अपना आप दोहराने आती थी। चंद लम्हों बाद वो कुछ हद तक संभल कर आंसू साफ करते हुए खुद ही अलग हो गई। मैं खाना लगाता हूँ। उठकर चला गया। जन्नत कुछ देर तक ऐसे ही बैठी रही, फिर खुद को संभालते हुए उठकर बाहर आ गई। घर तारीक था, मगर ओपन किचन की तमाम बत्तियां रोशन थीं। वो काउंटर टेबल के उस पार फ़ारिस वाजदान को फ्रिज से कुछ निकालता देख सकती थी। आहट पर उसने मुड़कर जन्नत को देखा। Have a seat please. उसने इशारा किया तो चेहरे के अतराफ़ में मंडलाती लटों को पीछे उड़सती वो हाथ धोने के बाद कुर्सी खींचकर बैठ गई थी। शहद रंग बाल पुश्त पर सीधा गिर रहे थे। आंखें सूजी हुई कुछ मुतवर्रम से लग रही थीं। कुछ देर पहले वाली कैफियत नहीं रही थी, मगर तासुरात अभी भी वैसे ही थे। वो माइक्रोवेव ओवन में खाना गर्म करते हुए मेज़ पर तरतीब से रखता जा रहा था। उसे अदराक हुआ वो भूखी सोई थी तो खाना फ़ारिस ने भी नहीं खाया था। शुरू करो। Fried chicken, fried rice, pizza, वो मुख्तलिफ़ चीज़ें उसके सामने रख रहा था। उसने अपनी प्लेट करीब कर ली। कोई भी बात किए बगैर वो खामोशी से खाना खाने लगी। ज़रा सी नज़र उठाकर वो उसे देख लेती। क्या वो शुरू से ऐसा था या अब हो गया था? नफ़रत कहाँ गई थी? हिकारत कहाँ छुपी थी? चालें ऐसी तो नहीं होती, मंसूबे इस तरह के तो नहीं होते। कुछ चाहिए? उसे यूं अपनी जानिब देखता पाकर फ़ारिस ने पूछा। उसे नफ़ी में सर हिलाते हुए नज़र हटा ली।
खाना खाने के बाद वो इस्तेमाल शुदा बर्तन धो रहा था तो वो भी बचा हुआ खाना फ्रिज में रखने लगी थी। इसके बाद उसने कॉफ़ी बनाने का इरादा किया तो फारिस ने उसे रोक दिया। मैं चाहूँगा अब तुम रेस्ट करो। मुझे नींद नहीं आएगी। वो उसकी तरफ़ देखे बिना बोली, आ जाएगी। बर्नर बंद करके वो उसकी कलाई थामे उसे कमरे में ले आया। उसके कहने पर सर दर्द और बुखार की गोली लेकर वो सोने के लिए लेट गई थी। शायद उसे पाँच मिनट लगे थे, दस मिनट या शायद पंद्रह मिनट। अपने अंदर के खौफ से लड़ते वो नींद की वादियों में उतर गई थी। फारिस ने एक बार फिर उसकी पेशानी को छूकर देखा। हल्का सा बुखार था, लेकिन वो नींद में अब मुकम्मल पुरसुकून थी। वो भी सुकून में आ गया। बाहर तारीकी में वक्फे वक्फे से बिजली चमकने लगी थी। ग्लास वॉल्स पर कहीं कहीं बारिश के नन्हे नन्हे कतरों में शहर की रोशनी मुनक्कस हो रही थी। वो अपने लिए कॉफ़ी बनाकर ग्लास वॉल्स के सामने जा खड़ा हुआ। बिजली एक बार फिर चमकी थी। हर तरफ़ अंधेरे बढ़ गए थे। अगली सुबह उसकी आँख नौ बजे खुली थी। कमरे में उसके सिवा कोई ना था। दीवार की खिड़कियों के पर्दे सिमटे हुए थे। आसमान सुरमाई बादलों से ढका हुआ था। हल्की हल्की बारिश अभी भी हो रही थी और फिर जहन में नींद से महू हो जाने वाला हर दुख, हर किस्सा, हर कसीना भी से वाज़ेह हो गया। वो ब्रेक लेन में खो गई थी। उसे फारिस वाजदान से लड़ाई की थी। वो ख्वाब में डर गई थी और फिर वो एहसास उससे भीगी आँखों को मसल डाला। नई सुबह की शुरुआत आंसुओं से नहीं होनी चाहिए। गला खंकार कर, गाल थपथपा कर खुद को कंपोज किया, हर नफ़ी ख्याल को झटक दिया। उसने उठकर वार्डरोब से कपड़े निकाले, नीम गर्म पानी से शावर लेकर फ्रेश हुई। बालों को ड्रायर से खुश्क करके खुला छोड़ दिया। सफ़ेद ट्राउज़र पर गुलाबी रंग की कमीज़ और उस पर गुलाबी ही रंग का ऊनी स्वेटर ज़ेबतन किए वो कमरे से बाहर आई तो खिलाफ मामूल आज मेड नहीं आई थी। किचन में नीली जीन्स पर सफ़ेद रंग के ऊनी स्वेटर में मलबूस फारिस नाश्ते का इंतज़ाम खुद देख रहा था। उसे शदीद हैरत हुई, मगर खुद से गुफ्तगू का आगाज़ किए बगैर वो किचन में चली आई। अपने लिए ग्लास में पानी डालकर पिया। एक सरसरी सी निगाह मेज़ पर धरे नाश्ते के लवाज़मात पर डाली। Half fry egg, toast, mango shake, cake, चाय। Good morning. Faris का रवैया वैसा ही था जैसा हर सुबह होता था। हालाँकि गुज़िश्ता शब ब्रेक लेन में जो सीन उसने पेश किया था, उसके बाद इस रवैये की कतई कोई गुंजाइश नहीं बनती थी। अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? वो कांच के ग्लास में मैंगो शेक डालते हुए बोला। बेहतर है। वो खाली ग्लास और पियानो के से अंदाज में उंगलियों को चम्बश दे रही थी। बैठो। अपनी कुर्सी संभालते हुए उसने जन्नत को बाएँ हाथ से इशारा किया। एक और हराश नुमा सुर्ख लकीर नज़र आ गई।
जन्नत अपनी इस हरकत पर जी भर के शर्मिंदा हुई। पता नहीं उसे क्या हुआ था। उसने ऐसा पहले तो कभी नहीं किया था। और फिर जब याद आया वो उसे एक अदद थप्पड़ से भी नवाज़ चुकी है तो निचला लब बेहासा दांतों तले आ गया। दिल शर्मिंदा था, दिमाग फ़ौरन से डट गया। इस थप्पड़ का तो है वो मुस्तहिक था, बहुत ज़्यादा। लेकिन अब के जंगली बिल्ली की तरह उसने हमले की जो कोशिश की थी, उस पर दिमाग भी उसकी साइड नहीं ले रहा था। अब हवास पूरी तरह से बहाल थे तो उसने कुछ खौफ, शर्मिंदगी और परेशानी के मिले जुले तासुरात के साथ उसे देखा था। फ़ारिस ने अभी तक गुस्सा नहीं दिखाया था, ना ही नाराज़गी का इज़हार किया था। वो उसकी हालत के पेश नज़र खामोश रह गया होगा, मगर भूला तो हरगिज़ नहीं होगा। फिर इसे याद आया उसने रात भर उसका कितना ख्याल रखा था और कैसे इसे खौफ भरी कैफियत से निकाला था। लेकिन इसका ये मतलब तो हरगिज़ नहीं कि वो सज़ा का नहीं सोच रहा होगा। वही वहमें, वही सरगोशियाँ, वही बेएतबारी और वही सवाल। एक एक हरकत का हिसाब लेने वाला अब इतनी बड़ी बात कैसे नज़रअंदाज कर गया? अब के सर उठा तो निगाहें फ़ारिस से दो चार हुई। नहीं, मैं इंतकाम लेने का नहीं सोच रहा और ना ही मैंने खाने में जहर मिलाया है। और जन्नत का दिल चाहा ज़मीन फटे और उसमें समा जाए, लेकिन अपने तासुरात से बिल्कुल ज़ाहिर नहीं होने दिया कि ऐसी कोई ख्वाहिश उसके अंदर जाग चुकी है। चाहो तो खाना चख कर दे दूँ शहज़ादे साहिबा। उसकी आँखों में शरारत थी। वो उसकी कैफियत से ख़त उठा रहा था। अंदर ही अंदर वो बहुत सारा चीखी, लेकिन बाहर से खुद को कंपोज की संजीदा सी खड़ी रही। जिस दिन जहर दोगे उस दिन चखने की बात भी नहीं करोगे। बड़ी मजबूती दिखाकर कुर्सी खींच कर बैठ गई। वो उसकी हाजिर जवाबी से मुतासिर हुए बिना ना रह सका। हाँ, अब वो ठीक थी। फ़ारिस को तसल्ली हुई। मेरी वाइफ कितनी जीनियस है। उसने तंज नहीं किया था मगर जन्नत को अच्छा खासा तंज ही लगा। ऊपर से उसकी मुस्कुराहट वो नज़र हटा गई। एक टोस्ट खाने के बाद उसने केक का पीस और मैंगो शेक अपने करीब कर लिया। फ़ारिस की खामोश नज़रें उस पर जमी हुई थीं। उसने फोर्क से केक का हिस्सा काट कर मुँह में डाला। फ़ारिस वाजदान को सात साला जन्नत एक झलक की तरह नज़र आई। आँखें मटका कर, हाथ छला कर केक और मैंगो जूस से इंसाफ करती, बेतहाशा बातें करते हुए, मगर जो सामने बैठी थी बिल्कुल खामोश, कुछ हद तक उदास, बहुत हद तक परेशान। ऐसे क्या देख रहे हो? वो कुछ जसपस हुई। जब मैं चौदह साल का था तो एक छोटी सी बच्ची मेरी ज़बरदस्ती की मेहमान बनी थी। वो कप ने कप में चाय डालने लगा। उसकी ख्वाहिश थी कि उसकी खातिर मदारत मैंगो जूस और केक से की जाए। भला कोई मेहमान ऐसे कहता है?
टी पॉट रख के अपना कप उठा लिया। वो बहुत बातूनी थी, बहुत ज़्यादा। मैं चाहता था वो अपना जूस और केक जल्दी ख़त्म करे ताकि मैं उसे वापस उसके घर छोड़ाऊँ, मगर वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता खा रही थी तो मैंने उसका केक और जूस खुद ही खा लिया। जन्नत ने सर उठाकर उसे देखा। तुम तब भी जालिम थे? तो अक्का के ऐन मुताबिक उसे तब चढ़ी। वो मुस्कुराती निगाहों से उसे देख रहा था। अब मैं दो तीन घंटों तक उसके साथ बाउंड होकर तो नहीं बैठ सकता था और फिर वो बहुत शरारती और एक्टिव थी और मुझे उस पर बाकायदा नज़र रखनी पड़ रही थी। सो इसलिए ज़रूरी था मैं उसे घर ही छोड़ आऊँ। उससे कंधे उचकाकर अपनी पोजीशन क्लियर की। जन्नत ने उसे यूँ देखा जैसे कह रही हो तुम्हारा कोई इलाज नहीं। वैसे तुम कैसी थी बचपन में? मैं? वो उसके इस तरह अचानक पूछने पर गड़बड़ा गई। हाँ तुम? मैं रुक कर कुछ सोचा। एक ही लम्हे में बचपन और लबड़कपन की बहुत सी बातें, किस्से, वाक़यात, नाना की डांट और शरारतें याद आई थीं। मैं तो बहुत डिसेंट बच्ची थी, बिल्कुल शोर नहीं करती थी, ना ही शरारती थी और इतना कम बोलती थी। नाना के सब दोस्त मेरी तारीफ़ करते थे। लब भींच कर फारिस से अपनी मुस्कुराहट ज़ब्त कर ली। अच्छा? उसका अच्छा ज़रूरत से कुछ ज़्यादा लंबा हो गया था। हाँ तो और क्या? यानी अगर हमारी बेटी हुई तो वो तुम पर जाएगी। खामोश, पुरसकून, शरारतें भी नहीं करेगी, बोलेगी भी बहुत कम। बिल्कुल। फ़ौरन से सर हिलाया, फिर हिलाकर पछताई। सारी गुफ्तगू बच्चे की तरफ़ मुड़ गई थी। बेटा मुझ पर जाएगा फिर। फारिस ने कुछ सोच कर कहा, मुझे खड़ूस औलाद नहीं चाहिए। वो बेहास्ता कह गई। उसके अंदाज और लहजे पर धीरे से हंस दिया। जन्नत कमाल ने उसे लम्हे के लिए महबूत होकर देखा। वो हँसते हुए कितना अच्छा लगता था। फ़ौरन ही नज़रें हटाई। कोई पैदाइशी खड़ूस थोड़ी ना होता है, वक्त और हालात बना देते हैं। वो कह रहा था, मैं तो नहीं बनी। और वो रुक गया। हाँ, यही तो उसकी खूबी थी। उसने हालात को कभी भी अपने रवैये और शख्सियत पर हावी नहीं होने दिया था। वो तलहियों से गुजर कर भी अपनी ज़िंदगी के लिए तल्ख नहीं हुई थी। फॉक से केक का टुकड़ा मुँह में डालते हुए जन्नत ने स्ट्रॉ दांतों तले दबाया। फारिस को लगा यही मुनासिब वक्त है, नई इब्तिदा के लिए पहल कर लेनी चाहिए। दोस्ती करोगी मुझसे? बहुत अच्छा लड़का हूँ मैं, सारी उम्र साथ निभाऊँगा। जन्नत की धड़कन मिस हुई। सवाल बहुत अचानक और गैर मुतवक्का था। ऑफ़र भी वैसे ही हैरान कुन सी थी। वो उसका जुमला दोहरा रहा था। उसकी जगह पर आकर, उसकी निगाहों में आकर वो उसे बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं कर पा रही थी।
और ये दोस्ती की ऑफ़र तुम कितनी लड़कियों को कर चुके हो? भौहें सुकेड़ कर तुंदी से घूरते हुए पूछा, बिल्कुल फारिस वाजदान के अंदाज में, और ऐसा करते हुए उसे वो बहुत अच्छी लगी। तुम पहली हो और तुम ही आखिरी हो। जन्नत का दिल ज़ोरों से धड़का, हैरत आंखों में समा गई। दिल चाहा झट से अदीना ज़ुबैर को उस दावे पर ला पटके, मगर फिर रुक गई। बात दोस्ती की थी, मोहब्बत की तो नहीं। सोचूंगी, लापरवाही से इतरा कर कहा, फिर केक का आखिरी टुकड़ा मुंह में डाला। अब वो पहले से काफ़ी बेहतर लग रही थी। कितना सोचोगी? जितना भी सोचूं, तुम्हें इससे क्या? फारिस ने ताकीद में सर हिलाया। बहुत ज़्यादा सोचने में वो हक बाजानिब थी, उसे कोई एतराज़ ना था। पाँच बजे तैयार रहना, कहीं बाहर चलेंगे। वो किचन का बखेड़ा समेट रही थी जब फारिस ने आकर कहा। ख्याल था शायद वो अब भी गुस्सा या नाराज़गी दिखाएगी या कोई सख्त बात तो ज़रूर करेगी, मगर उससे कुछ ना कहा, बस रुक कर उसे देखा। थ्री पीस सूट में मलबूस वो मुकम्मल तैयारी के साथ स्याह रंग का लॉन्ग कोट बाजू पर डाले दूसरे हाथ में मोबाइल उठाए खड़ा था। वेस्टफील्ड मॉल चलेंगे शॉपिंग के लिए, बाहर खाना खाएंगे। मौसम कुछ सर्द है और बारिश का भी इम्कान है, तो आउटिंग के लिए कुछ दिन इंतज़ार कर लेते हैं। वो रुख बदल कर फिर से बर्तन धोने लगी। फारिस भी कुछ लम्हों तक खामोश रहा। जाने उसके तासुरात अब कैसे थे, एहसासात और कैफियत कैसी हुई थी। मिजाज तो उसके लम्हों में बदलते थे, किसी लम्हे बहुत ज़्यादा खुश, किसी लम्हे बहुत उदास, लेकिन उसकी खामोशी में फारिस वाजदान को उनाद या खफगी का तासुर नज़र नहीं आ रहा था और ये एक खुश आइंद बात थी उसके लिए। अपना ख्याल रखना, उसे कोट पहनते हुए जन्नत कमाल से कहा और जन्नत कमाल ने कुछ ही देर बाद ऑटोमेटिक दरवाजे खुलने और सिग्नल के साथ बंद होने की आवाज़ सुनी। झकज़दा हथेली खोलकर वो होंठों तक लाई, फूंक मारकर उड़ाया, फिर धीरे से गुनगुनाती बकिया काम समेटने लगी। वेस्टफील्ड लंदन मॉल के किड्स सेक्शन में गुलाबी और आसमानी रंग के अशिया का ढेर था जो जन्नत कमाल की ट्रॉली में इकट्ठा हो चुका था। वो बहुत सोच समझ कर चीज़ें उठा रहा था, मगर जन्नत का बस नहीं चल रहा था पूरा शॉपिंग मॉल खरीद ले। वो उसकी एक्साइटमेंट, उसका जुनून, उसकी खुशी देखकर मुस्कुराता ही रहा। वो दो रंगों की चीज़ें खरीद रही थी कि अगर बेटा हुआ तो बेटी के लिए खरीदी जाने वाली अशिया चैरिटी कर देगी, अगर बेटी हुई तो फिर बेटे के लिए खरीदे जाने वाले सामान खैरात में जाएगा। और अगर ट्विंस हुए तो? फारिस ने सवाल किया। वो लम्हे भर के लिए थमी। ये तो उसने सोचा ही नहीं था। उसे उलझा कर वो मुतबस्सम चेहरे के साथ रुख मोड़कर कुछ और देखने लगा। तब हम आधी चीज़ें रखेंगे और आधी चैरिटी कर देंगे, उसके पीछे जाकर कहा। बेध्यानी में वो हम कह गई। ठीक है, हम ऐसा ही करेंगे।
हम पर जोर देकर कहा, मैं सिर्फ अपनी बात कर रही हूँ। सटपटा कर तस्हीह की। नहीं, तुम हमारी बात कर रही हो। वो सब करके रुख बदल गई। और अगर ट्रिपलेट्स हुए तो? कुछ देर बाद पीछे से आवाज़ आई। गहरी सांस लेकर जन्नत ने रुख मोड़ा। वो आंखों में शरारत लिए स्टैंड पर लटके नौमौलूद बच्चों के कपड़ों में सर दिए चुका था। पहले एक, फिर दो, फिर तीन, कुछ देर बाद कहोगे चार। उसने घूरा। इस बार ट्विंस ठीक हैं, वो बोला। इंशाल्लाह अगली बार ट्रिपलेट्स। मेरे साथ ज़्यादा फ्री होने की कोशिश मत करो। कुछ और समझ में नहीं आया तो डांट कर चली गई। वो हंस दिया। ये बात एक बीवी अपने शौहर से कह रही है। वो ही शौहर जो कुछ अरसे तक कहता रहा, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। आखिरी जुमले में भरपूर नकल उतारी। मगर वो अब नहीं कहता। जैकेट की जेबों में हाथ डाले वो उसके पीछे था। मगर मुझे तो अभी भी सुनाई देता है। वो ट्रॉली धकेलती जा रही थी। फिर तुम उसके दिल की नहीं सुन रही हो। मैं सुनना भी नहीं चाहती। वो ज़ेरे मुस्कुराते हुए उसके पीछे रहा। वैसे नाम के बारे में क्या सोचा है? मिस्टर शराजी। वो सब करके उसकी तरफ मुड़ी। शायद आप भूल रहे हैं, मैंने आपकी दोस्ती की ऑफ़र अभी कबूल नहीं की। कर लो, फिर इतना तंग नहीं करूँगा। उसका लहजा सुलहजो था। यानी तुम मानते हो तुम मुझे तंग कर रहे हो? लब भींच कर पूछा गया। मैंने ऐसा तो हरगिज़ नहीं कहा। वो साफ मुकर गया। दोनों हाथ कोट की जेबों में थे। मफलर उसने आतन गर्दन के गिर्द होंठों तक ओढ़ रखा था, सो वो बस उसकी आंखों से झलकती शरारत ही देख सकती थी, मुस्कुराहट हरगिज़ नहीं। तुम ज़रा देर के लिए वहाँ नहीं बैठ सकते? उसने जिच होकर हाथ से उसके पीछे इशारा किया, जहाँ एक अदद गोरा शौहर बेंच पर बैठा गेम खेल रहा था। बीवी शॉपिंग में कहीं मसरूफ़ होगी। हाँ, ताकि तुम दोबारा गुम हो जाओ और फिर वही शोर मचाओ, तुमने जानबूझकर मुझे गुम किया, तुमने जानबूझकर ये किया वो किया, तुम जालिम, ड्रामेबाज, धोखेबाज, झूठे, फ्रॉडिये। अब वो उसकी नकल उतार रहा था। गुस्से के बावजूद जन्नत सटपटा गई। चेहरा खफ़्फ़त से सुर्ख पड़ा। दाहिना हाथ एक पल के लिए शर्मसारी से आंखों पर रखा, फिर लब भींच कर उसे एक ख़तरनाक किस्म की घूरी दी। अदील मुझे मशवरा दे रहा था, सर मैम के मोबाइल में ट्रैक ऐप इंस्टॉल कर लें। उसे नहीं मालूम उसकी मैम खुद गुम होने से पहले तसल्ली से अपना मोबाइल गुम करती हैं। तुम उसका पारा चढ़ा। अब मेरे पीछे आए तो देखना। धमका कर चली गई। वो लबों पर मुबहम सी मुस्कुराहट सजाए रुख बदल कर नन्हे मुन्ने जूतों को देखने लगा। मफलर उसने गर्दन पर ठहरा लिया।
एन सामने टोल्डर्स का सेक्शन था और फिर उससे आगे छोटी बच्चियों के खिलौने रखे थे। खिलौनों में गुलाबी रंग का एक मिनी किचन सेट इनमें नुमाया था और बेहद नुमाया था। फारिस के कदम जामिद, हाथ बेजान हुए, निगाहें उसी मुकाम पर जम गईं। जन्नत की नज़र उस पर पड़ी तो अपनी जगह रुक गई। फारिस की आंखें वीरान, चेहरा हर तासुर से बिल्कुल आरी हो चुका था। लबों पर मुस्कुराहट नहीं थी, आंखों में ज़िंदगी नहीं थी। वो उसके साथ इस मॉल में उसके हमरा जैसे अब कहीं नहीं थी। उसे सर उठाकर उसकी तरफ देखा जिस समेत फारिस की निगाहें ठहरी थीं, मगर वहाँ कोई ना था, कुछ ना था। ऐसी ही एक हालत उसकी पहले भी हुई थी, शायद कार एक्सीडेंट के वक्त, बुआ के घर के सामने, बारिश के दौरान, शायद तब जब उसने अदीना ज़ुबैर का जिक्र किया था। लेकिन नहीं, ये तासुर मुख्तलिफ थे, उन सबसे मुख्तलिफ। करीब आकर उसके बाजू पर आहिस्तगी से हाथ रखा। जमूद टूटा ना वो अपने ख्याल से बाहर आया। फारिस! हिलाकर आवाज़ दी। तिलिस्म टूट गया। दरवाजे बंद हुए, शोर थम गया, आवाज़ें ख़त्म हो गईं। फारिस ने कुछ चौंक कर उसकी तरफ देखा। जन्नत ने अपना हाथ हटा लिया। वो तीन मिनट तक मुसलसल एक ही जगह नज़र जमाए अतराफ से यकसर बेनियाज खड़ा रहा था। वो ज़ाहिर ना भी करती तब भी ये वाज़ेह था वो परेशान हुई थी। हाँ बोलो। वो उसकी तरफ मुतवज्जा था मगर पूरी तरह से बिल्कुल नहीं। कुछ नहीं, काउंटर पर जाना है, उसने कह दिया। बस और कुछ नहीं लेना? उसने कपकपाते हाथ कोट की जेब में डाले थे। जन्नत ने नफ़ी में सर हिलाया। वो अपने वॉलेट से क्रेडिट कार्ड निकालते हुए ट्रॉली धकेलता काउंटर की तरफ बढ़ गया। जन्नत कमाल ने उसके पीछे चलते हुए एक बार फिर उसी समेत देखा, मगर उसे कोई भी ऐसी शय या कोई भी ऐसा शख्स नज़र ना आया जिससे कुछ देर के लिए फारिस वाजदान को फ्रीज कर दिया था। उसे अपना वहम गिरदानते हुए वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। शॉपिंग के बाद वो उसे हलाल फूड रेस्टोरेंट में ले आया था। उसकी आमद का सुनकर सूटेड बूटेड मैनेजर खुद मेन्यू कार्ड लेकर आया। आओ भगत देखकर जन्नत ने खुद से ही अंदाज़ा लगा लिया वो यहाँ का रेगुलर कस्टमर होगा या फिर मालिक के साथ उसके गहरे मरासिम रहे होंगे। वो मेन्यू कार्ड उठाए ऑर्डर नोट करवा रहा था और वो अपने आसपास निगाहें दौड़ा रही थी। स्याह गोल्डन थीम में रेस्टोरेंट का इंटीरियर वाकई में खूबसूरत था। उसे बहुत अच्छा लगा। उसने तस्वीरें खींचकर मिसेस शिराज़ी को भी सेंड की। आसपास दूसरी मेज़ों पर और भी बहुत सी मुस्लिम फैमिलीज नज़र आ रही थीं। तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर अब तुमने किस नाम से सेव कर रखा है?
खाना सर्व कर दिया गया तो फारिस ने पूछा, किसी नाम से नहीं? बेनियाजी से बोली। फारिस की निगाहें मेज़ पर उसके बराबर में रखे मोबाइल पर पड़ी। अगर अभी जो वो कॉल करे तो यकीनन स्क्रीन पर नाम उभरेगा। उसे वो नीले पीले दिलों वाला कागज़ी हस्बैंड याद आया, पहली वाली जन्नत याद आई। तब वो उसे कागज़ी शोहर मानकर ही बहुत खुश थी। ये तो मेरे साथ निरी ज़्यादती है, वो कहे बिना ना रह सका। जन्नत ने सर उठाकर उससे देखा, अच्छा तुम्हारे साथ ज़्यादती? भला कैसे? जब कागज़ी शोहर था तब अहमियत थी, अब असली शोहर हूँ तो अहमियत तुम्हारी उस वक्त भी नहीं थी, उसे झट से कहा। मैं पागल थी जो ये सोच रही थी तुम्हारे दिल में जगह बना लूँगी। ये तो मुझे बाद में पता चला तुम्हारा तो सिर्फ दिमाग है, दिल तो सिरे से है ही नहीं। वो चम्मच मुंह तक ले जाते हुए एक लम्हे के लिए रुका था, बस एक लम्हे के लिए। रेस्टोरेंट की रोशनियों में उसकी आंखों में हज़ा की मुबहम सी लहर उठी और वही लहर मुस्कुराहट बनकर लबों पर बिखर गई। जन्नत उसे नहीं देख रही थी, वो अब उसे नहीं देखती थी। न उसकी आंखों में अपना अक्स, न उसके दिल में अपनी जगह। ये तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा। जेब से मोबाइल निकाल कर नंबर मिलाया। जन्नत का मोबाइल जगमग करने लगा। ऊपर बड़ा बड़ा सा लिखा था, आंटी का बेटा। बैकग्राउंड की तस्वीर सर्द बर्फीले आंधी तूफानों में घिरे पहाड़ों की थी। जन्नत ने घबरा कर फ़ौरन ही अपना मोबाइल पलट दिया। आंटी का बेटा हैरान कुन था, मगर फारिस को सदमा बैकग्राउंड तस्वीर से पहुंचा था। ये तुमने मेरे नाम के साथ केटू की तस्वीर लगाई हुई है? ख्याल गुजरा आंखों को धोखा हुआ होगा। हाँ तो? क्यों? क्यों क्या मतलब? मेरी मर्जी, मैं कोई भी तस्वीर लगाऊं। अब तो मुझे खाना खाने दोगे? श्योर, दांत पीस कर कहा, फिर अपना मोबाइल उठा लिया। जन्नत ने जज्बस होकर उसे देखा। क्या कर रहे हो? अगर तुम मेरे नाम के साथ खौफनाक तस्वीरें लगा सकती हो तो मैं क्यों नहीं? लम्हों में सब सेट करके मोबाइल रख दिया। लोगों पर एक जला देने वाली मुस्कुराहट सजाए फिर से खाने लगा। जन्नत लब भींच कर उसे देख रही थी। मुझे परवाह नहीं, तुम कोई भी तस्वीर लगाओ, कंधे उचका कर कहा, मगर अंदर ही अंदर। अच्छी बात है, उसने सर हिलाया। खाने के बाद लॉन्ग ड्राइव का प्लान था। वापसी पर रात के ग्यारह बज गए। वो सो गया तो चुपके से उसका मोबाइल उठाकर अपने मोबाइल से मिस कॉल दी। स्क्रीन पर नाम रोशन हुआ। बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ था, मम्मी की बहू, और बैकग्राउंड में एक ज़ोंबी की तस्वीर लगी हुई थी। उससे तब का फारिस वाशान को देखा, दिल चाहा मोबाइल तोड़ दे, मगर जब्त करके उठ गई। आज फारिस वाशान के दोस्त की शादी थी। अपनी तैयारियों में मगन उसने दो कामदार जोड़े बेड पर फैलाए हुए थे। एक आसमानी रंग का था, दूसरा हल्के गुलाबी रंग का। समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा वाला पहने। पसंद तो दोनों थे, तभी उठा लाई थी। मिसेस शराजी को तस्वीरें भेजकर उनके इंतज़ार में ऐसे ही टहलते हुए स्क्रीन को तक रही थी जब वो ड्रेसिंग रूम से निकल आया। कफलिंग्स लगाते हुए निगाह बेड पर रखे कपड़ों से होती हुई जन्नत तक गई।
मोबाइल कान से लगाए होंठों को काटती वो शशो पंच में मुब्तला लग रही थी। उसने वास्केट पहनने के बाद कलाई पर घड़ी चढ़ाते हुए ड्रेसिंग टेबल के आईने में जन्नत को देखा, फिर कोट उठाते हुए बेड के करीब आया। एक सरसरी सी निगाह कपड़ों पर डाली और फिर साइड टेबल से मोबाइल उठाते हुए सीधा हुआ। ये कलर ज़्यादा सूट करेगा। इशारा हल्के आसमानी रंग वाले जोड़े की तरफ़ था। जन्नत कमाल चौंक कर मुड़ी, मगर वो तब तक लंबे लंबे डाक भरता बेडरूम से जा चुका था। हाँ, और मैं तो जैसे इसकी बात मान लूँगी। हम्म, कहकर सर झटका। एक बार फिर स्क्रीन को देखा। मिसिस शरासी ऑनलाइन नहीं थी। निचला लब दांतों तले दबाते हुए एक बार फिर अपने कपड़ों को देखा। फिर रोहानसा होकर दस तक गिनती की, फिर झुंझला कर एक सूट उठाया और ड्रेसिंग रूम में घुस गई। पूरे एक घंटे बाद वो मुकम्मल तैयारी के साथ बेडरूम से बाहर आई तो फारिस शराजी उस पर निगाह डालकर हटाना भूल गया। हल्के गुलाबी रंग के कामदार जोड़े में मलबूस नेचुरल सा लुक देता लाइट पिंक मेकअप किए वो किसी जीती जागती गुड़िया की मुशाबा लग रही थी। बाल खुले छोड़ रखे थे, इतराफ़ में निगराई पिंस की मदद से सेट किए गए थे। लबानी घनेरी पलकों के साये में शायद आँखें लाइनर्स की वजह से और नुमायाँ हो रही थीं। लंबे जगमग करते इयररिंग्स, गर्दन में चमकता नफीस लॉकेट, मरहूती उंगलियों में ठहरी हुई अंगूठी। वो कंधे पर दुपट्टा सेट करते हुए सामने सोफे पर बैठकर अपनी सिल्वर सैंडल्स की स्ट्रैप्स बंद करने लगी। चंद लम्हों वो उसे अपने दिल की निगाह से देखता रहा। दाहिना हाथ बेख्तियार कोट की जेब तक गया। उंगलियों की गिरफ्त में मखमली डबिया आई। ये तो मुझे बाद में पता चला, तुम्हारा तो सिर्फ़ दिमाग है, दिल तो सिरे से है ही नहीं। वो शिकवा भरी एक तंबी आवाज़ उसी कुव्वत सल्ब कर गई। सब तुम्हारे इस दिल के गिर्द घूम रहा है। उसने जेब से हाथ बाहर निकाल लिया। स्ट्रैप बाँध कर उठी तो निगाहें सीधा फारिस वाशान की टाई पर जा ठहरी। एक लम्हे के लिए मुँह खुला और फिर अपना रुख बदल कर निचला लब दांतों में दबाया। उसकी फ्रॉक के साथ फारिस वाशान की टाई मैच कर रही थी। अल्लाह! वो अंदर ही अंदर ज़ोर से चीखी। उससे जानबूझकर आसमानी रंग वाला जोड़ा चुना था कि वो गुलाबी फ्रॉक पहने। उसे यकीन था वो उसकी बात नहीं मानेगी। उफ जन्नत, तुम इतनी प्रिडिक्टेबल क्यों हो? आखिर क्यों? आँखें मीच कर खुद को अंदर ही अंदर छिड़का। अच्छी लग रही हो। वो कोट का बटन बंद करते हुए अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो तो मैं शुरू से हूँ। कमाल बेनियाजी से कहकर रुख बदला कि तुम्हारी तारीफ़ से मेरी हार्ट बीट मिस नहीं हुई है, ना ही एहसासात में कोई फ़र्क आया है। लेकिन अंदर ही अंदर, उफ, उसने तारीफ़ की, फारिस वाशतान ने तारीफ़ की। दूसरी चीख, दिल बंद होने को था, गाल थक उठे थे, लेकिन बहुत तहम्मुल, वकार और नज़ाकत के साथ अपने छोटे से बैग की लंबी सी नकराई जंजीर पर गिरफ्त बढ़ाते हुए एक अदा से सर उठाया। वो लाख छुपाता, मगर वो उसके संजीदा से पाक वकार चेहरे पर मुस्कुराहट और शरारत का रंग देख सकती थी। कल रात मेरे मोबाइल पर अम्मी की बहू की मिस कॉल आई हुई थी। खैरियत है, इतनी रात के आपने एक ही कमरे में होते हुए मुझे कॉल की? मुतबस्सिम लहजे में कदर संजीदगी से पूछा, ये कुछ भूलता भी है या नहीं? वो दांत कचकचा कर रह गई। ज़रा बताना पसंद करोगे, ज़ोंबी और मुझमें क्या कदर मुश्तरक है? डट कर पूछ लिया। तुम बताना पसंद करोगी, मुझमें और गेटू में क्या कदर मुश्तरक है? जेबों में हाथ डाले उसकी आंखों में देखा। बहुत कुछ मुश्तरक है, दांत पीस कर कहा। तुम में और ज़ोंबी में भी, वो बोला। मसलन क्या? वो सबकी कड़ी आजमाइश से गुजर रही थी। दोनों दिमाग बहुत खाती हो, उससे कहकर कोट उठाया। जन्नत का खूबसूरत चेहरा गुस्से से लाल हो गया। अब अगर उसे अपनी तैयारी का ख्याल ना होता तो यकीनन कुछ कर गुजरती। मैं तुम्हारा दिमाग खाती हूँ? गुस्से से फट पड़ी। मैंने तो फिर भी खूबसूरत पहाड़ों की तस्वीर लगाई है। खतरनाक पहाड़ों की, फारिस ने तस्दीक की। केटू एक किलर माउंटेन है। जन्नत ने मुट्ठियां भींच कर उसे देखा। ख्वामखा का इशू। मैंने एक रैंडम तस्वीर लगाई है, तहम्मुल से एहतजाज किया। सोच समझ कर लगाई है, वो दो जवाब दे रहा था। जन्नत के गुस्से का ग्राफ बढ़ गया। आखिर मैं तुमसे क्यों बात कर रही हूँ? उससे खुद को खुद ही झिड़क दिया। मैं भी यही सोच रहा हूँ। फारिस के इत्मीनान में कोई फ़र्क नहीं आया था। अब चलें, बाकी की लड़ाई घर आकर लड़ेंगे, तपा देने वाली मुस्कुराहट के साथ कहा गया। अपना सफ़ेद कोट उठाकर पाँव पटकती दरवाजे की तरफ बढ़ी। आहिस्ता, आराम से, उससे पीछे से कहा। मेरी फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें, तनफ़्फ़ुर से कहकर बाहर निकल गई। उससे मुस्कुराते हुए वॉलेट और चाबी उठाई और उसके पीछे चला आया। शानदार मैरिज हॉल के बैरूनी गेट के सामने गाड़ी रोक दी। वो दोनों बाहर निकलकर मरकज़ी अहाते से अंदरूनी समेत बढ़े तो इस्तकबालिया में खड़े कई लोगों की निगाहें उनकी तरफ उठी थीं। वो जानती थी सब फारिस को देख रहे हैं और वो ये भी जानती थी कि नज़रों की ज़द में वो भी उसकी वजह से ही आ रही है। फारिस ने उसका हाथ पकड़कर अपने बाजू पर रखा। अगर दुनिया को ये बताना मकसूद है कि हम मैरिड हैं तो उन्हें ये भी पता चलना चाहिए कि हम हैप्पीली मैरिड हैं। तुम्हें अपनी रेप्यूटेशन की कितनी फ़िक्र है ना? वो तप कर बोली। ये एक प्राइवेट मैरिज सेरेमनी है, वरना मेरी खबर या तस्वीरों को वायरल होने में देर नहीं लगती। ओह अच्छा, अब तुम मुझे ये बता रहे हो कि तुम एक सेलिब्रिटी हो? उससे हंसी ऊंची आवाज़ में तंज किया। सेलिब्रिटी तो खैर से नहीं, वो कह रहा था, मगर एक सेलिब्रिटी का बेटा तो है।
उसका जुमला उचक कर किसी और ने मुकम्मल किया था। फारिस की मुस्कुराहट उड़न छू हुई, तासुरात पत्थर हो गए। जन्नत ने सर उठाकर आवाज़ के समेत देखा तो मशरूब का ग्लास हाथ में लिए एक शख्स ने सर के हफीफ इशारे से सलाम किया। फरेबी माइल जिस्म, सर और मूछों के बाल मुकम्मल सफ़ेद थे। मैंने तो कामरान भाई से भी कहा था, उन्हें इनवाइट कर लेते तो हमारी ईद हो जाती। फारिस की मुट्ठियाँ भींच गईं, आंखों में सुर्खी उतर आई। जमाल गर्देजी अपना तारुफ करवाते हुए जन्नत की जानिब अपना हाथ बढ़ाया सलाम के लिए। चलें। उस शख्स को कोई भी जवाब दिए बगैर वो जन्नत को बाजू के हसार में लेता इस्तकबालिया की तरफ बढ़ गया। जमाल गर्देजी के लबों पर एक शैतानी मुस्कुराहट आकर ठहर गई। निगाहों ने उनका दूर तक ताकुब किया। फारिस के रवैये से जन्नत को हैरत हुई थी। क्या वो हर किसी से ऐसे ही पेश आता था? मिसिस शराजी एक आर्टिस्ट थी। यकीनन वो अपने आर्ट वर्क की वजह से इंटरनेशनल लेवल पर जानी पहचानी जाती होंगी। तभी जमाल गर्देजी ने जिक्र किया होगा। उसने सोचा, इस पर इतना खफा होने की तो कोई बात नहीं थी, मगर फारिस के तासुरात उसके चेहरे और आंखों से नरमी मफकूद हो चुकी थी। हालांकि आते वक्त उसके तासुरात काफ़ी से ज़्यादा खुशगवार थे। शादी हॉल में फारिस के दोस्तों से, उनकी बीवियों से और उनके करीबी रिश्तेदारों से मिलते हुए उसे इदराक हुआ। वो इतने सारे मुल्की और गैर मुल्की लोगों में अपने स्टेटस, अपने कारोबारी मामलात की वजह से बहुत अहमियत रखता था। लोग उसे ढूंढ कर खुद आकर मिल रहे थे। ख़वातीन उसकी तवक्को से भी ज़्यादा उसके साथ अच्छा रवैया बरत रही थीं। वो हर थोड़ी देर बाद सर उठाकर उसे देखने लगती थी। वो कम गो और रिजर्व नेचर का मालिक था। वो उसे किसी के साथ हंसता मुस्कुराता या फिर खुलकर गुफ्तगू करता हुआ नहीं देख रही थी। वो अपने हर अंदाज़, हर बात और हर अमल में एक हद या दीवार सी कायम किए हुए था। वो सर के हफीफ इशारे से नफ़ी या इस्बात में सर हिलाता, मुख्तसर लफ्ज़ों में कोई जवाब देकर बात ख़त्म करता नज़र आ रहा था। उसने निगाह हटा ली। अब वो आती जाती लड़कियों को देख रही थी। कुछ उसकी दोस्तों की बहनें थीं, कुछ उन बहनों की दोस्तें थीं। कुछ की आंखों में रश्क था, कुछ हसद में मुब्तला थीं। उसे बेख्तियार अदीना ज़ुबैर के साथ होने वाली अपनी पहली मुलाकात याद आई। उसकी मजाक उड़ाती निगाहें, तज़हीक आमेज़ रवैया याद आया। ना चाहते हुए भी वो अपना मुकाबला अदीना ज़ुबैर से करने लगी। शायद वो वाकई में फ़ारिस वाजदान के साथ अच्छी नहीं लगती थी या शायद उसके साथ अदीना ज़ुबैर जैसी लड़की ही सजती थी। उसकी रोशन आंखों की चमक यकायक मांद पड़ी। वजूद में बेचैनी सी उतर आई। गहरी सांस लेकर वो अपनी जगह से उठ गई। फ़ारिस बिल्कुल सामने ही कुछ कारोबारी शख्सियात के घेरे में खड़ा था। वो दाएं तरफ बाहर की जानिब कदम उठाती गई। तवील राहदारी, ऊंची दीवारें और दीवार की खिड़कियां किसी महल के अंदरूनी हिस्से का पता दे रही थीं। वो रेस्ट रूम में चली गई।
ऊँची लंबी शीशे की दीवारों के सामने अपने सरापे का असर नो जायज़ा लेकर उसे दुपट्टा सेट किया। गुलाबी लबों पर लिप ग्लॉस का इजाफा करके बाहर आई तो तवील राहदारी के दूसरे सिरे पर उसे फारिस नज़र आया। वो यकीनन उसके इंतज़ार में वहाँ खड़ा था। बता कर जाना चाहिए था तुम्हें। वो करीब पहुँची तो उसने कहा, अब कोई छोटी काकी थोड़ी ना हूँ कि गुम हो जाऊँगी। वो बुड़बुड़ा कर रह गई। गैलरी की तरफ़ का शीशा स्लाइड किया तो भाई रोशनियों में नहाया हुआ सरसब कतिया नज़र आने लगा। उससे मोबाइल निकाल कर कुछ तस्वीरें खींची। मिसिस सलमान तुमसे क्या कह रही थी? वह सतून के साथ पुश टिका कर खड़ा हो गया। वो हमारी शादी पर नहीं आ सकी थी, इसलिए शादी की स्नैप्स देखना चाह रही थी। तो तुमने दिखाई? नहीं। क्यों? वो हैरान हुआ। जन्नत ने गर्दन मोड़कर उसे खुशमगीन निगाहों से घूरा, जैसे पूछ रही हो, क्या तुम वाकई नहीं जानते? मैं कुछ समझा नहीं। आयमा ने हमारी तस्वीरें देखकर जानते हो मुझसे क्या कहा? ये फारिस भाई ऐसे क्यों बैठे हैं जैसे मिर्चें चबाए हुए हों? अब मैं दूसरों को खुद का मज़ाक उड़ाने का मौका दूँ? वो सवाल उठाए, दूल्हा आखिर ऐसे क्यों बैठा है? उसका मूड क्यों ऑफ़ है? इतने गुस्से में क्यों लग रहा है? खुश क्यों नहीं है? ज़बरदस्ती की शादी हुई है क्या? कोई एक तस्वीर भी ऐसी नहीं कि बस इतनी सी मुस्कुराहट नज़र आ रही हो। उसका लहजा गमगीन और अंदाज शिकवा भरा था। फारिस वाजदान अपनी जगह खड़ा रह गया। दिल की कैफियत अजीब हुई कि वो खूबसूरत तरीन लम्हों को न सिर्फ़ अपने लिए बल्कि उसके लिए भी तकलीफ़ बना चुका था। वो वक्त जो यादगार रहना था, वो तस्वीरों में मुकीद होकर अजियत का सबब बन रहा था। वो उसके पीछे बहुत करीब आकर खड़ा हुआ। वो रेलिंग पर हाथ रख के दूर तक देख रही थी। आहिस्तगी से मोबाइल जेब से निकाला, बाजू के असार में लेकर करीब किया। मोबाइल का फ्रंट कैमरा ऑन किया। लम्हे में तस्वीर क्लिक हुई थी। वो अपने ख्यालों में गुम थी। इस हरकत पर भुखलाई। दूसरी क्लिक हुई। शिकवा इसलिए तो नहीं किया था कि वो तस्वीर ले। अच्छी आई है, कहकर उसे दिखाई। वो मुंजमद असाब के साथ खड़ी थी। हाँ, वो अपनी तस्वीर को अच्छा कह सकता था। डिलीट करो इसे। आगे बढ़कर मोबाइल छीनना चाहा। मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ, लेकिन मैं अच्छी नहीं लग रही। इधर दो मुझे। एक तो वो लंबा, ऊपर से हाथ भी ऊँचा कर लिया। वो रूहानसी हो गई। मम्मी को सेंड करता हूँ। हरगिज़ नहीं, वो दबी आवाज़ में चिल्लाई। मगर क्यों? ज़रा हैरान होकर उसे देखा। मेरी तस्वीर अच्छी नहीं आई, इसे डिलीट कर दो। सब करके बोली। तो ठीक है, मम्मी के लिए एक तस्वीर खिंचवा लो, मैं इसे डिलीट कर दूँगा। फारिस! उसे गुस्सा चढ़ गया। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए पीछे हटा। वो उसकी ज़िद से वाकिफ़ थी, ना चाहते हुए भी मधम पड़ी। तेवर बिगड़े हुए थे। ठीक है, पहले वादा करो तुम ये डिलीट कर दोगे।
हाँ कर दूंगा। अच्छी खासी तस्वीर का वो इशू बना रही थी। मुझे तुम पर कोई यकीन नहीं है। मैं वादा करता हूँ किसी को नहीं भेजूंगा, खुद ही देखकर हंसता रहूंगा। शरारत से कहा और वो सचमुच आंखों में मोटे मोटे आंसू भर लाई। फारिस उसे देख कर रह गया। वो इतनी सी बात पर इतनी हसास क्यों हो रही थी? अच्छा नहीं हंसूंगा और डिलीट भी कर दूंगा। करीब आकर बाजू दराज करके एक सेल्फी लेना चाहिए। अब की बार वो उसके पहलू में आराम से खड़ी रही। सर उठाकर मिसेस शिराज़ी के लिए दिल से मुस्कुराई। आंखों की नमी बढ़ी और तस्वीर बहरहाल बहुत अच्छी आई थी। वो दोनों अपने आप में अधूरे, अपनी तस्वीर में मुकम्मल लग रहे थे। कुछ देर तक राहदारी में टहलते रहने के बाद उसके साथ हॉल में वापस आ गई। वो अब कुछ बेहतर थी, ज़रा मूड भी बेहतर था। पहलू में बैठा फारिस बेहद संजीदगी से हर थोड़ी देर बाद कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर कर देता जिससे वो गुस्से से लाल भभूका हो जाती। फिर झुककर सरगोशी में जवाब देकर उसे लाजवाब करते हुए तंज़ से मुस्कुराती तो अपने चेहरे पर संजीदगी तारी रखना फारिस के लिए मुश्किल हो जाता। उसकी आंखें मुस्कुराने लगती थीं, तासुरात में तबस्सुम आ जाता, मुसरत भरे रंग हर अंदाज से झलकने लगते थे। वो नज़रों में कुछ इसलिए भी आ रहा था कि मामूल से हटकर वो बहुत मुतमईन, बहुत खुश लग रहा था। ग़ालिबन उसे कभी भी किसी ने इस तरह इतने खुशगवार मूड में इतना मुस्कुराता नहीं देखा था। उसकी दूसरी शादी के सिलसिले में जितनी चहमगोइयाँ हुई थीं, जितने अफसाने घड़े गए थे, जितनी बातें बनाई गई थीं, तो अब वहाँ भी बहुत से हरीफों को अपने मुंह की खानी पड़ी थी। वो लम्हे खूबसूरत थे और खूबसूरती से गुजर गए। शादी का फंक्शन ख़त्म हुआ तो उस वक्त रात के बारह बज रहे थे। कुछ करीबी दोस्तों से मिलने के बाद वो फारिस के हमरा बैरूनी दरवाजे पर आई तो उस वक्त रिमझिम बारिश बरस रही थी। ठंडक का शिद्दत से एहसास हुआ। उस कोट, मफलर और दस्ताने पहने हुए थे मगर फिर भी कपकपा रही थी। क्या बनेगा आपका? फारिस कहे बिना ना रह सका। इस तरह खड़े रहे तो कुल्फ़ी बन जाऊंगी, लरज़ती आवाज़ में कहा। फिर उसके बाजू पर गिरफ्त बढ़ाते हुए छतरी के साए में गाड़ी की जानिब बढ़ गई थी। वो इतनी थकी हुई थी कि घर पहुंचते ही सो गई, मगर फारिस ने कपड़े बदल कर लैपटॉप उठा लिया था। वो शादी के पूरे सात माह बाद आज अपनी शादी की तस्वीरें देख रहा था। वो उसके पहलू में बज़ाहिर मुतमईन सर उठाए बैठी थी, मगर उसकी शहद आंखों में खौफ नुमायाँ था, जैसे वो न जानती हो कि अब उसके साथ क्या होने वाला था। ज़िंदगी अब उसे किस दोराहे पर लाने वाली थी, किस आज़माइश में डालने वाली थी। उसके हाथ बाहम पेवस्त थे, चेहरे पर कहीं कहीं तफ़क्कुरात की परछाइयाँ लहरा रही थीं। वो ब्राइडल ड्रेस में इंतहा की हसीन लग रही थी और ये हुस्न उस रात उसे नज़र नहीं आया था। उसने तो नज़र भर के उसे देखा भी नहीं था।
जन्नत कमाल ने अपनी रात उसकी स्टडी में बिताई थी। ये नई ज़िंदगी का आगाज़ था, नए घर में पहली रात, नए रिश्ते की पहली नफ़रत थी। वो भारी दिल के साथ तस्वीरें बदलता जा रहा था। वलीमे की तस्वीर में वह सर उठाए, गर्दन ऊंची किए ज़्यादा मुस्कुरा रही थी, ज़्यादा खुश नज़र आ रही थी। हर किसी से बहुत कॉन्फिडेंस से बात करती, अपने दुपट्टे को सेट करती, अपना पोस्चर बेहतर करते हुए उसने अपनी तस्वीर बहुत इत्माद से खिंचवाई थी। वो हैरान था, वो एक बार फिर हैरान हुआ था। उस शब जो रवैया उसने दिया था और जिस तरह उसकी हैसियत वाज़ेह की थी, उसे कमरे से निकाला था। उसके बाद भी वो खुलकर मुस्कुराते हुए इतने सारे लोगों को धोखा देने में कामयाब हो गई थी। वो अपने ख़ानदान में वापस नहीं जाना चाहती थी, वो उस शादी को हर सूरत निभाना चाहती थी, मगर उसके एहसासात, उसकी ज़िंदगी, उसकी मजबूरियों से कतई बेखबर वारिस वाजदान ने उसका हर ख्वाब, उसकी हर उम्मीद खाक में मिला दी थी। ज़िंदगी जितनी उस पर तंग थी, मज़ीद उसने कर दी थी। वो लॉन्च से उठकर कमरे में आ गया। वो गहरी नींद में थी। सोफ़े की वजह से खुद में सिमट कर सोने की आदी हो चुकी थी। कितनी ही देर तक वो उसके पास खड़ा रहा। फिर पास बैठकर उसके हाथ पर अपना हाथ रखा।